सुबह उठते ही सबसे पहले पानी पीना है अब वैसे तो आईरवेग में इस सूत्र में जो शब्द इस्तेमाल किया गया है उशा पान उशा पान का मतलब होता है सुबह सुबह जब आप चार सारे चार बजे उठते हैं वो समय जो है उशा का समय कहला है उशा काल उशा काल में पिया हुआ पानी उशा पानी तो वैसे तो आदर्श है कि सुबह आप सारे चार पांच बजे उठते ही पानी को लेकिन अगर आप न दिन की शुरुआत पानी से करें नहतु की बात हो यह आपका दिन शुरू होना चाहिए पानी के साथ चाय से नहीं कौफी से नहीं दिन शुरू होना चाहिए पानी के साथ उठते ही पानी पिये और पीने का तरीका मैंने पहली बता दिया सिप सिप करके थोड़ा थोड़ा कर सइबर के पिए ठंडा थिया नहीं है घड़े का पी सकते हैं नहीं को साधा पानी की पानी सुभय उटते ही पीना है अव आप बोलेंगे जी कितना पीए है है कि और यह तो गर्यत के एक सवा लीडर सभा मिडरे तर्म són कम सब पिने की आदद डाल दीजे थोड़े दिन में आदद पढ़ जाए शरीर यह जो है ना इतना फ्लक्सिबल है कि आप इसको जैसे आदक डालो वैसी पढ़ जाती है तो एक गिलास से शुरू करिए थोड़े दिन एक गिलास पीते रहे फिर धीरे देड़ गिलास करे फिर दो ग कारण क्या है रात्री को जवाब सो गए तो मुह में जो लार बनी वो अंदर नहीं गई वो इंदर उदर जमा है उठते ही आप पानी पिएंगे तो यह अंदर जाएंगे और सुबह की जो सबसे प्रथम बार की जो लार होती है वो पूरे दिन में सबसे अच्छी मानी जात लिए तो इसलिए उठते ही पानी पिएंगे तो चारो तरफ जो लार जमा है वो पानी के साथ अंदर गई पहला फाइदा दूसरा फाइदा यह है कि सुबह मैंने आपको पहले बोला था न ज्यान दिया कि सुबह का समय वायू का होता है सुबह का समय वायू का प्रकोप श क्यांत रहेगा जब तक पानी हैं तो वायू ज्यादा तक्लीफ नहीं करेगी और तीसरा फाइदा यह होगा कि जैसे आप पानी पीएंगे तो अंदरियों तक पानी जाएगा सुझे क्योंकि बीच में कोई रुकावट नहीं फिर अंदरियों को साफ करेगा इंटेस्टाइन को साफ करेगा और रोज का रोज अगर आपकी आँटेस्टाइन एक नमस्वक्ष होती है तो मैं आपको फिर गहें उतने रूपएंगे स्काप्टेपर कर लिख के देता हूं जिनकी इंटेस्टाइन सुबह रोज साफ हो जाती है उनको जिन्दगी में बोई रोग आने की शक्किता नहीं है इसलिए सुबह उठते ही पानी पीने का नियों है कम से कम समाली कर पीना है शुरू करिए एक गिलास से धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते उसको चार गिलास तक ले तो ये चार सुत्र मैंने बताए मैं इतको फिर से दोराता हूँ ताठी आपको ध्यान रहे पहला सुत्र था बोजनांते वे शमवारी बोजन के अंत में पानी बिल्कुल नहीं पीना है लेड़ तास के बाद पानी पीना है तो या तो जूस या तो ताठ या तो दूद पहर को और बूद पिना है रात को ये तहला सुत्र है दूसरा सुत्र था कि पानी जब भी पिएंगे सिप करके पिएंगे थोड़ा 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 बूद बरके पानी पीना है तीसरा सुत्र था ठंडा पानी कभी नहीं पीना है फ्रिज में रखा ह पानी बरफ डाला हुआ पानी गलती से भी नहीं पीना है मिट्टी के घड़े का चाहें तो पानी पीश सकते हैं और चौथा सूत्र जो आज के दिन का आखरी सूत्र है वो ये कि सुबह सुबह उफते ही पानी पीना शायद मैं बूल रहा हूँ पहला सूत्र मोजन के दोरतास बात पानी पीना पीना है कुछ तो दूद रात को ताक दुपहर को जू सुबह दूसरा सूत्र कभी भी पानी पीना को सिप करके पीना है तीसरा सूतर खंडा पानी पिल्कुल भी नहीं पिना है और चौदा और आपी सूतर सुबह उठते ही सबसे पानी पानी पिना है ये चार सूतर का आज मैं आपको समापन करता हूँ कि आज से आप अगर ये चारो सूतर अपने जीवन में लागू करते हैं साथ दिल लगातार इसको कर लीजी साथ में दिन इसके परिणाम इतने अच्छे आएंगे क्या क्या परिणाम आएंगे वो मैं बता देता हूँ गैस फ्राइटिस जिपको भी है पेट में गैस बनती है जलन होती है खट्टी खट्टी डटार आती है भूजट्टीक से पच्टा नहीं है जिनको कॉस्टिपेशन हो दिया है कबजियत हो गई है कोष्ट बद्दता हो गई है मन बद्दता हो गई है पेट साथ नहीं होता है ये सब रोग आपके एक साथ ही दूर हो जाएगा जिनको भूख नहीं लगती है इनको भूख लगेगी, अच्छी नीद नहीं आती है, नीद बहुत अच्छी आएगी और जिनको सुबह सुबह उठते ही सिर्मे दर्द होता है, वो 6-7 दिन में गायव हो जाएगा जिनको आदे सिर्मे दर्द होता है, वो भी ठीक होएगा जिनको पूरे सिर्मा होता वो भी ठीक होएगा, चक्कर आते हैं वो ठीक हो जाएगे, वमिटिन संसेशन होता है, हमेशा हमेशा वो बिल्कुल खतम हो जाएगा, ऐसी ऐसी साधारन से लेकर असाधारन बीमारियां, जिनकी संख्या अरपादीस है, ये चार सूत्रों से ही ठीक पाउ में एडी का दर्ब है, ठीक हो जाएगा, धुटने का दर्ब 25 से 25 तीस का 7 तенд में चला जाएगा, और जो देढ़ 2 महीने लगाता है, ये सूत्र पालं किये, तो ये धुटने का दर्ब 15का से ज्यादा कम हो जाएगी, कमर का दर्ब 15 से ठीक हो जाएक, गंदे का टार सूतर का पालन करने मात्र से ही दूरों जाएंगा मैंने यह चार सूतर का एक्सपेरिमेंट अड़तानीस तरह के रोगों के मरीजों पर किया है और सभी में अधुद परिणाम मैंने देखिए है अधुद कि आधुद